Infertility यानि बांचपन ये एक ऐसी emotional state है जो सिर्फ वही लोग समच सकते हैं जो माबाप बनना चाहते हैं हजारों कोशिशों के बावजूद भी नाकाम होते हैं लेकिन इस problem को solve किया जा सकता है जब आप खुद कोशिश करें ये चीज़ पर इस वीडियो में मैं आपको ऐसे चार स्टेप्स बताऊंगी जो आपको फॉर्टिलिटी एन्हांस करता है और एंड में एक ऐसा बोनस टिप भी दूंगी ताकि आपकी फॉर्टिलिटी प्रमोट हो एन्हांस्ट हो और आप माबाप बनने का सुक उठा सके तो जैसे कि मैंने बताया था कि फॉर्टिलिटी को हम नेचरली ट्रीट कर सकते हैं इसमें एक चार ऐसी स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करने होंगे फॉर्स्ट ऐसा है कि राइट डाइट आपको लेना है कोई भी चीज हो आपके खाणपान से connected है तो आपको अपना जो भी घिज़ा आप लेते हैं उसको correct करना है first ऐसा है males में particularly जब fertility increase करना हो तो seeds and nuts का इस्तेमाल करना है seeds जयसे कि watermelon seeds है pumpkin seeds है particularly pumpkin seeds males में fertility को enhance करती है जयसे कि sperm count को increase करता है mortality बढ़ाता है और enhance करता है fertility attend करने में तो pumpkin seeds ज्यादा तर इस्तेमाल करें along with the other seeds और nuts तो आपको लेने हैं हर खिसम के जैसे के almonds हैं जितने भी dry fruits आते हैं वो सारे आप ले सकते हैं लेकिन pistachios जिसे हम pistachios कहते हैं वो वाला आप ज़रूर अपनी diet में include करें ताकि fertility attain कर सकें particularly in men and women में जो PCOS से मुतासिर हैं उनको इस चीज़ पर work करना होगा and PCOS में मैंने अपना detail video बताया था कि कैसे आप PCOS को combat करें और naturally कैसे fertility gain करें तो आप वो वाला वीडियो देख सकते हैं plus women's को चाहिए कि ऐसी diet लें जो fiber-rich diet हो क्योंकि जबी भी हम अपने खाने में fiber include करते हैं तब fertility increase होती है क्योंकि जितने ज़्यादा excessive hormones होते हैं जो infertility को lead करते हैं वो वाले hormones normalized होने लगते हैं अब fiber आपको किस में मिलेगा animal food में fiber नहीं है fiber आपको मिलेगा plant food में तो जितने जादा fruits जितने जादा vegetable है आपको वो लेने होंगे ताकि आप अपनी fertility को बढ़ा सकें अब देखते हैं दूसरा step फर्स step में हमने देखा थे कि क्या चीज इंक्लूट करनी है अब यह चीज है कि क्या चीज एक्स्टूट करनी है अब हम हमारी घिजा में अगर ऐसे चीज़ें खाएंगे जो कि आपके fertility को प्रमोट होने नहीं देते जैसे कि आप animal food खाते हैं milk milk product यह सारी चीजों से hormonal imbalance हो जाता है और आप fertility अटेंड नहीं करते जहां पे आप लाग कोशिशों के बावजूद भी कितने भी दवाएं खा ले आपका अगर खान पान अगर यही चीजों में इड़्द गिर्द रहेगा तो आप fertility अटेंड नहीं करेंगे तो आपको यह ची product होते हैं या factory से आते हैं जितने भी teen canned product है process चीजें हैं यह सारी आपको avoid करनी होगी अगर आप fertile होना चाहते हैं तो third step है exercises no doubt exercise is a medicine हम exercises को काफी light लेते हैं exercises in the form of walking, jogging, running, deep breathing हर चीज दिन भर का अगर 90 minutes of exercise आप करेंगे तो हर किसम की बीमारी से आप prevention तो मिलेगा ही लेकिन आप दिन बादिन बहतर महसूस करेंगे fertility को enhance करने के लिए दिन भर में अगर 30 minutes of physical activity भी अगर आप कर लेंगे तो आपके लिए बहुत काफी होगा और फायदे मन्द होगा क्यूंकि जितने भी ज्यादा hormones होते हैं जो fertility को promote करते हैं वो बनना start हो जाते हैं और आपका जो fertile factor है वो बढ़ जाता है फ़र्थ है meditation, researches के मुताबग बताया गया है कि जितने लोग कोशिश करते हैं माबाप बनने के लिए लेकिन बन नहीं पाते हैं वो stress और एक तनाव से गुजरते हैं पहले तो उनमें कुछ physiological defects होते हैं जिसकी वज़े से वो माबाप नहीं बन पाते हैं पर एक ऐसा emotional factor आ जा stress-free life जीए और stress से दूर रहें stress को combat करने के लिए बहुत सारे टेक्निक्स अवेलेबल हैं जैसे कि आप नॉर्मल आपका जो भी रूटीन है आप एक activities में इंगल्फ करिए एक hobby maintain करिये या फिर walking, jogging, exercises के form में इंक्लूड करिये and stress-free रहने के लिए आप meditation कर सकते हैं और deep breathing exercises कर कर सकते हैं ताकि आपका stress दूर रहे और जितने भी सारे दूसरे चीजे मैंने तीन factors बताए हैं अगर आप लेकर आएं तो आपका Fertile factor जरूर बढ़ेगा अब है बोनस टिप में आपको यह करना है कि आपको जो internal hormones mechanism है उसको ठीक करना है उसको हम नेचरली कैसे ठीक करें उसमें injuries अगर है, inflammations अगर हैं तो वो reduce होते हैं आप एक natural place select कर सकते हैं जैसे पार्क हो जहां पर आपको birds की आवाज आते रहे या फिर natural कोई भी sound है वहाँ पर आप कामली बैठ जाएए एक proper position जो मैं आपको बताऊंगी वो वाली position आपको लेना है और body में आपको sound generate करना है जैसे कि अब मैं ऐसी position लेच चुकी हूँ और मैं deep breathing exercises अब कर रहे हूँ उसके बाद मैं अपने ये दो हाथ लूँगी और मेरे आँख बंद करूँगी और जबान जिसे जीप या फिर टंग कहते हैं उसको मैं upper palate पे इस तरह से उपर रखूँगी और मैं थम से अपने कान को बंद कर दूँगी कान और आँख दोनों बंद होने चाहिए आपको concentration एकदम relax रहना चाहिए आपको जबान उपर और मैं एक sound create करूँगी internally यह वाली टेखनीक आपको 5-10 मिनिट्स तक करनी है इससे यह होता है कि जो आप humming sound जो इंटरनली करते हैं अपने अंदर वो बॉड़ी में sound टकराते हैं हर और और जितने भी imbalances है उस imbalances को ठीक करता है तो यह टेकनीक आपका जो fertility factor है उसको भी बढ़ाता है अगर आपको कोई PCS का प्रॉबलम है तो वो भी आपका ठीक होगा fertility अटेंट करने के लिए लाइफस्टाइल चेंज जरूरी है कोई भी दवा कोई भी चीज आपको तब तक काम नहीं करती जब तक के आपका लाइफस्टाइल आप चेंज नहीं करते और 100% एफस्टाइल हो सकते हैं जब आप अपना लाइफस्टाइल चेंज कर सके I hope this video is helpful to you and I expect के आप यह message दूसरों तक जरूर फैलाए थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो थैंक यू